तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग के मोबाइल में एक प्री इंस्टॉल फीचर होता है, या बोल सकते हैं एक सेटिंग होती है जो कि सैमसंग के अधिकतर मोबाइल में होती है, ए सीरीज़ में होती है और एस सीरीज़ में होती है। जिस मोबाइल में सैमसंग में नॉक्स डिवाइस होती है, या बोल सकते हैं नॉक्स इंस्टॉल होता है, उस डिवाइस में ये वाला फीचर प्री इंस्टॉल होता है। उसका नाम है Secure Folder. ये Secure Folder बहुत ही काम का चीज़ है दोस्तों। यहाँ पर आप प्राइवेट अपनी जो भी डेटा हो, अपनी ऐप्स हो, या आपकी कोई भी कैलेंडर कैलेंडर में कोई ऐसी डेट हो आप जिसको बताना नहीं चाहते किसी को, तो वहाँ पर सेव कर सकते हैं। कोई ऐप्स हो जो आप यहाँ पर शेयर नहीं करना चाहते, कोई डायरेक्ट ओपन ना कर सकें, तो उन ऐप्स को भी वहाँ पर रख सकते हैं। और कोई फ़ोटोज़ हैं या वीडियोज़ हैं सबसे छुपाना चाहते हैं, बोल सकते हैं प्राइवेट स्पेस होता है, वहाँ पर आप उसको सेव कर सकते हैं। या सैमसंग नोट्स में भी कुछ आपने रखा हुआ है लिख के, तो वो भी आप वहाँ पर सेव कर सकते हैं Secure Folder में। तो आज की वीडियो में दोस्तों ये बताने वाला हूँ कैसे आप Secure Folder को अपना रजिस्टर कर पाएंगे, या बोल सकते हैं Secure Folder को क्रिएट कर पाएंगे, और कैसे उसमें डेटा को मूव कर पाएंगे, तो ए टू जेड बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से नीचे की तरफ जाना है या आपको सेटिंग में जाना है अपने मोबाइल की। सेटिंग में जाएंगे तो आप ऊपर की तरफ यहाँ पर स्वैप करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी का, आपको उसमें जाना है। उसमें जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है Secure Folder का, आप देख रहे होंगे। यहाँ पर नीचे अगर उसकी नरेशन पढ़ेंगे तो आपको दिख रहा होगा keep your personal files and apps safe and secure. तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपसे बोलेगा welcome to secure product secure folder and create करने के लिए आपको नीचे एग्री करने को बोलेगा। सिंपली आपको यहाँ पर एग्री पे क्लिक कर देना है, एग्री पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अगर आपने सैमसंग का अकाउंट बना के रखा है तो आपको अपना सैमसंग का पासवर्ड डालना होगा। तो अब यहाँ पर आपको सैमसंग का अपना अकाउंट का पासवर्ड डाल लेना है, तो मैं वो डाल देता हूँ। तो पासवर्ड डालने के बाद आपको कर लेना है उसको ओके। जैसे ही आप ओके करेंगे तो आगे की प्रोसेस में चले जाएगा। विदाउट पासवर्ड वो कुछ नहीं हो पाएगा, तो आपको ये पासवर्ड डालना बहुत ज़रूरी है। तो आप यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल लीजिएगा। यहाँ पर आप सेव कर सकते हैं, ये देख रहे हैं इतनी सारी चीज़ें आप यहाँ पर सेव कर सकते हैं। तो eight files easily, apps, keep your app secures, जो कि मैंने पहले ही बताया, ऐप्स, फोल्डर्स और आपके गैलरी के जो प्राइवेट फ़ोटोज़, वीडियोज़ आप यहाँ पर इजीली सिक्योर कर पाएंगे। कॉन्टैक्ट्स भी अपना प्राइवेट हो, कुछ ऐसा पर्सनल कॉन्टैक्ट रहता है जिसको नॉर्मल कोई एक्सेस ना कर ले, तो वो भी आप यहाँ पर रख सकते हैं। तो थोड़ा सा टाइम लेता है इसको क्रिएट होने में, तो ये क्रिएट हो रहा है। अगर आपने सैमसंग अकाउंट नहीं बनाया है तो आपको सैमसंग अकाउंट शायद क्रिएट करने को बोलेगा। बाकी अगर क्रिएट है तो आपको नॉर्मल अपना पासवर्ड डालना होगा और वहाँ से उसको एक्सेस कर पाएंगे। आप सैमसंग अकाउंट से लॉगिन करेंगे तो आपका फ़ायदा ये है कि कल को अगर आप रीसेट करते हैं तो वहाँ पर आप सैमसंग अकाउंट में बैकअप ले पाएंगे और इजीली वहाँ से रिस्टोर कर पाएंगे Secure Folder में ही। तो वो आपका फ़ायदा होगा और आपका डेटा वहाँ पर सेव हो जाएगा। अगर आपको वो नहीं आता तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं वो भी आपको बताऊंगा कैसे आप उसको बैकअप एंड रिस्टोर कर पाएंगे। तो फाइनली बस ये होने ही वाला है।
तो दोस्तों इसके बाद आपसे वो पूछने वाला है आपको क्या लगाना है, पै, पैटर्न, पिन या पासवर्ड आपको यूज़ करना है और आपको फिंगरप्रिंट यूज़ करना ही नहीं करना। तो मैंने यहाँ पर पैटर्न चूज़ कर लिया। अगर आप पैटर्न, पिन या पासवर्ड चूज़ करना चाहते हैं, दोनों में से तीनों में से कुछ जो आप चूज़ कर लीजिए और नीचे फिंगरप्रिंट एक्सेस को इनेबल कर दिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो वो आपसे अपना पासवर्ड डालने को बोलेगा, जो भी पैटर्न आपने डालना है। तो मैंने यहाँ पैटर्न दो बार डालना है या पिन या पासवर्ड जो भी आप डालेंगे तो आपको वहाँ पर दो बार डालना होगा। उसके बाद आपको कर देना है यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक। जैसे ही आगे जाएंगे तो अब ये Secure Folder आपका खुल गया है। तो यहाँ पर आपको सिक्योर ऐप आ गई है, आप देख रहे होंगे यहाँ पर ऐप के नीचे आपको अलग से आइकन्स बने दिख रहे हैं जो कि सिक्योर्ड है। आपको यहाँ गैलरी पे जाएंगे तो और ऐप्स को ऐड करना हो, आपको और ऐप को ऐड करना है तो यहाँ पर जाना है ऐड ऐप्स में। ऐड ऐप्स में जाएंगे, जोन सी भी ऐप को अगर वहाँ से डालना हो या अलग से कोई डाउनलोड करनी हो गूगल प्ले स्टोर से या गलेक्सी स्टोर से, तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। या फिर कोई इंस्टॉल्ड ऐप्स हो जो आपको ऐड करना हो तो ऐड ऐप्स में जाके आप यहाँ पर उसको ऐड कर पाएंगे। आपकी सारी ऐप्स यहाँ पर खुल जाएंगी। जो भी ऐप को आपको वहाँ पर ऐड करना है तो यहाँ से रिमूव हो जाएगी और वहाँ पर ऐड हो जाएगी, तो आपको वो कर लेना है। उसके बाद दोस्तों ये हो गया। यहाँ पर कोई फाइल वाइल को ऐड करना हो तो नीचे आपको ऐड फाइल का ऑप्शन दिख रहा है, तो ऐड फाइल भी करना हो तो कोई माई फाइल में जाके आपको कोई सी भी फाइल हो उसको ऐड करना हो तो लाइक मैं यहाँ पर गया व्हाट्सअप डॉक्यूमेंट्स में, ये कोई सा भी था, मैंने उस पर क्लिक करा और यहाँ डन कर दिया, तो वो वहाँ पर कॉपी मूव और का ऑप्शन आ रहा है। अगर मूव कर दूंगा तो यहाँ से डिलीट हो जाएगी, कॉपी कर दूंगा तो यहाँ पर भी रहेगी, वहीं पर रहेगी, तो मैं इसको यहाँ से मूव कर देता हूँ, तो ये वहाँ पर वो मूव हो गई, आपको दिख रहा होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको मिल रहा है गैलरी पे। अगर आप गैलरी पे जाएंगे तो अभी गैलरी बिल्कुल नील दिखेगी, वहाँ पर कुछ नहीं दिखेगा, आपको दिख रहा होगा बिल्कुल ज़ीरो, कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर आपको ऐड करना है, तो ऐड करने के लिए आपको गैलरी में गैलरी में ऐड करने के लिए आपको पहले उधर जाना होगा अपनी पुरानी वाली गैलरी में, वहाँ से आप यहाँ डेटा को ऐड कर पाएंगे। कैलेंडर को भी ऐड, कैलेंडर में भी आपका डेटा जो भी है वहाँ से ऐड करना रहेगा। और उसके बाद कॉन्टैक्ट डालना हो तो कॉन्टैक्ट भी आप वहीं से ऐड कर पाएंगे, या बोल सकते हैं import contact from a file, अगर कोई आपके पास फाइल हो तो वहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं। कैमरा भी नॉर्मल आपका जो भी है वहाँ से ओपन हो ही जाएगा सिक्योर। जो भी यहाँ फ़ोटो खींचेंगे वो सिर्फ इसी पे सेव होगी और कहीं और सेव नहीं होगी। इंटरनेट में भी आपकी कोई फाइल्स वाइल्स जो भी हो यहाँ पर हो गया है। अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, लॉक एंड एग्जिट। अब यहाँ पर मैंने उसको एग्जिट कर दिया और मैं अपने नॉर्मल वाले उस पर आ गया हूँ। तो यहाँ पर मुझे जाना है अपनी गैलरी पे। गैलरी पे जाने का कोई भी मुझे अपनी फ़ोटो ऑन खोलना है और उसको यहाँ पर आप देख रहे हैं मूव टू Secure Folder का आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है मूव टू Secure Folder पे। और आपसे Secure Folder के लिए आपसे पैटर्न या पिन आपको जो भी हो या अपनी फिंगरप्रिंट डाल सकते हैं। अब ये यहाँ से मूव हो गई है और मेरी फ़ोटो वहाँ पर मूव हो गई है। अब मुझे वहाँ पर जाना है Secure Folder में, तो आप यहाँ पर ऊपर जाएंगे, ऐप्स में जाएंगे तो आप देखेंगे सबसे लास्ट में वो क्रिएट हो चुका है। आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो ये अभी खुल गया है क्योंकि आपने रिसेंटली ओपन करा था, नहीं तो आपसे पिन या पासवर्ड मांगेगा। और आप गैलरी में जाएंगे तो आपको दिख जाएगा कि आपकी फ़ोटो आ चुकी है यहाँ पर।
वो वहाँ से डिलीट होकर यहाँ पर आ गई। तो फुल प्राइवेसी यहाँ पर सेव हो चुकी है। ऐसे ही अगर आपको कोई कॉन्टैक्ट भी डालना हो तो कॉन्टैक्ट में जाकर आप डायरेक्ट उसको ऐसे ही मूव कर पाएंगे। तो ऐसे ही यहाँ पर आप उसका डेटा डाल सकते हैं। अब अगर मान लीजिए अगर आपने मोबाइल को अपना लॉक कर लिया, लॉक करने के बाद वापस अपने मोबाइल को आप अनलॉक करेंगे, अब वापस आप Secure Folder में जाएंगे तो अब आपसे पासवर्ड या पिन मांगेगा, वो उसके बिना नहीं जाएगा। आप जैसे ही हम आज जाएंगे तो आप यहाँ पर उसको ऐड कर पाएंगे। अब यहाँ पर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना है तो यहाँ जाएंगे, क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। लाइक यहाँ फोल्डर का जो साइन आ रहा है उसको अलग अलग से डालना हो, कुछ अलग ऐसा करना हो ताकि किसी को पता ना चले। लाइक आप यहाँ पर इसका साइन ऐसा कर दिया तो आप ये साइन देखेंगे उसके Secure Folder के चेंज हो जाएंगे। तो ये Secure Folder का जो ये है ये चेंज हो गया, आइकन चेंज हो गया ताकि किसी को पता ना लगे। उसके बाद यहाँ पर आएंगे और सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आप लॉक टाइप उसका चेंज करना चाहते हो, लॉक टाइप चेंज कर सकते हो, पैटर्न विजिबल रहे नहीं रहे वो भी हटा सकते हो। Auto lock secure folder immediately कर दिया मैंने, स्क्रीन ऑफ नहीं, अब जब भी मैं इससे बाहर आऊँगा दोबारा जाऊँगा तो ये स्क्रीन ऑफ हो जाएगी, ठीक है। अब कैसे, मतलब जैसे मान लो मैं इससे बाहर आ गया, अब मैं Secure Folder में जाऊंगा तो अब मुझे हर बार वो पिन या पैटर्न मांगेगा, बार बार की ज़रूरत नहीं रहेगी। मतलब बार बार जब लॉक होगा, जब भी मैं बाहर आ जाऊंगा तो मुझसे हमेशा पिन या पैटर्न मांगेगा। तो यहाँ पर आप अपने डेटा को बिल्कुल प्राइवेट कर सकते हैं, कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता। एक चीज़ और कर सकते हैं, आप इसको उठा के कहीं अलग से कोई दूसरे फोल्डर में डाल दीजिए ताकि किसी को पता ही ना चले इसमें क्या है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरे वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। और हो सके तो दोस्तों आप मेरे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों तो नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा, प्लीज़ Subscribe का बटन दबाना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।